कॉमेडी किंग कपिल शर्मा ताजे तर्मा करेला रेम फॉक ने कारणे चर्चा मा चे कपिल शर्मा एक फेशन शो माटे रेम फॉक कर्यू हतू जेना वीडियो सोशल मीडिया पर वाईरल थाई रहा चे आ रेम पर ते खुपच फणी स्टाइल मा पोस आपतो जोवा मड़े चे कपिल ने आ रूपमा जोई ने दरेक व्यक्ति पेट पकड़ी ने हस्वा पर मजबूर थे जाए चे भारतियर टेलिविजन एकेडमी ना स्थापक शशी रंजननी पतनी अने अभिनेत्री अनुषका रंजननी माता अनुरंजन द्वारा आयो चित दबेटी फेशन शो माटे कपिल शर्माय रेम फॉक कर्यू हतू आ फेशन शो माँ कपिल ब्लाक जेकेट नी साथे ब्लाक अने गोल्डन पैंट पहर्यू छे आ रेम फॉक बाद कपिल शर्माय जे स्पीच आपी हती तेने सवनु दिल जिती लिदू हतू तेने आ स्पीच माँ कहू हतू के जारे हुँ नानो हतू त्यारे मारा पीता मारी बहन ने खुब प्रेम थी शाड़ाये मुकवा जता तेओ मारी बहन ना पख पन दबावता आता जैरे मने अने मारा भाई ने तो ते मोढ़ा सामे जोया वगर अच कई दे के चालो अई या थी उठो पन हवे हो पोते पीता बनी गयो छू त्यारे मने सम्जायू के तेओ आवू खेम करता हथा एक पितानी लागणियों हुँ पिता बन्या पछित समझी शक्यो छू पहला कोई विजानी दिख्री मारा जीवन मा आवी औने मारी पत्नी बनी औने पच्छी मारा जीवन मा एक दिख्री आवी छेले कपी ले हस्ता हस्ता कईू अतू के आजे हूँ पहली वार रैम फॉक करू जू बाकियाद सुधी हूँ हमेशा रस्ता पर चालतो जटो First of all, thank you so much, I know मैं शेशी सा है, वो making me part of this beautiful initiative और क्योंकि अब मैं भी एक बच्ची कबाब हूँ अब मुझे समझ में आता है कि बच्च में मेरे पापा जब मेरी बेहन को उठाते थे सुबह स्कूल जाने के लिए तो कैसे फुट मसाज से शुरू होता था और हमारा ये भी ने देखते थे कि ब्लैंकेट में मुग किस तरफ है खीच के उठाते थे लेकि जब अब मैं खुद फादर बना उसुब मैं ये रिलेट कर सकता हूँ चीज की बेटियां जो होती है मेरी लाइफ में पहले तो किसी और की बेटी आई मेरी बतनी के रूप में फिर मेरे घर में एक प्यूटिफुल डॉटर जो होई मेरी बेटी अब शुटाइए दनी के आई प्यूटिफुल जो है कि अधियों प्यूटिफुल में वाग किया है जो तो आप जो अधियों इन अंब नागो अधियों कि और अधियों कुछ नवट नूप दो और इतना खूर शुर्थ काम है कि हम लोग हमेशा हैं जब भी आप में एक ब का चोटा सा हिसा बने, thank you so much for all the models, thank you so much Siddharth and Shashi ji, Anu ji, thank you love you I mean there's nothing more to say it's just I'm always grateful that my mother started something like this and I can be a proud part of it and I just want to say thank you to everyone who comes out every year every year they put so much energy for the course and I think it'll thank yous will never be enough you झाल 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 झाल